सभी दोस्तों को नमस्कार, आप सभी का Himanshu Yadav English पर स्वागत है और आप सबको बहुत बहुत बधाई हो कि अपनी फैमिली अब दस हज़ार से ज़्यादा लोगों की हो गई है और इसका श्रेय जाता है आप सबको। आप सबने जिस तरीके से प्यार और सपोर्ट दिया, इसके लिए मेरे पास कहने के लिए कुछ भी नहीं है, बस करने के लिए है। तो मैं बिना देरी के क्लास को शुरू करता हूँ। ये जो आपने किया है इसे लगातार बनाए रखना, वीडियो को शेयर करते रहना। मेरा वादा मैं निभाऊंगा, आप अपना वादा निभाते जाओ। आओ शुरू करते हैं क्लास को। आपके सामने दो क्वेश्चन लिखे हैं, इन दोनों क्वेश्चन को शिद्दत के साथ अपनी नोटबुक पे लिखो और ढूंढो इसके अंदर एरर क्या है। हमने प्रेजेंट इंडेफिनिट को कंप्लीट किया था, अभी उसका कुछ हिस्सा बचा हुआ है, हम आगे चल के मिक्स करेंगे। तो जितना अभी तक हमने किया है उसके बेसिस पर दो क्वेश्चन लिखे हैं आपके सामने, इन दोनों को करो। बहुत सारे क्वेश्चंस करने हैं आज, तो दोनों को शिद्दत के साथ नोट करो और फटाफट आंसर ढूंढो। एक एक चीज डिस्कस करते हैं क्वेश्चन की। हो जाओ शुरू बच्चा पार्टी। I hope दोनों सेंटेंस हो गए होंगे। आओ समझने की कोशिश करते हैं। यहाँ लिखा पेरेंट्स, पेरेंट्स में एस लिखा हुआ है, इसका मतलब ये वर्ड हुआ अपने आप में प्लूरल। डन भाई। अपन ने क्या समझा कि अगर हमारे सेंटेंस में जब हम अपने सब्जेक्ट को लिखते हैं, सब्जेक्ट के साथ हम अपना वर्ब को लिखते हैं। सबसे पहले हम अपना सब्जेक्ट आइडेंटिफाई करते हैं, सब्जेक्ट है कौन सा। अगर ये सिंगुलर होता है तो हमारी वर्ब सिंगुलर लगाते हैं हम, अगर ये प्लूरल होता है तो वर्ब हम अपनी प्लूरल लिखते हैं। एक और छोटी सी बात समझी हमने कि ये जो वर्ब है ये अपने आप में प्लूरल होती है, जब हम इसमें एस और ई एस लगा देते हैं तो ये बन जाती है सिंगुलर। अपन ने ये समझा। अब पेरेंट्स हमारा सब्जेक्ट आइडेंटिफाई हो चुका है, ये प्लूरल है, तो आगे आने वाला वर्ब भी प्लूरल होगा। एक्सपेक्ट्स को हटा के अपन को लिखना पड़ेगा एक्सपेक्ट। डन। अच्छा, एक्सपेक्ट से याद आता है, हमने एक और वर्ड पढ़ा था एक्सेप्ट, इसी का मिलता जुलता वर्ड है एक्सेप्ट। ये एक प्रेपोजिशन है, इसमें हम एस नहीं लगा सकते। अगर कल को पेपर लिख के दे देता है एक्सेप्ट्स, तो ये सस्ता नशा है, ये यहाँ अप्लाई नहीं हो सकता, यहाँ एस नहीं लगा सकते क्योंकि एस तो हम नाउन में या वर्ब में लगाते हैं, तो यहाँ एक्सपेक्ट होगा, तो ऑप्शन ए हमारा सही आंसर हुआ। अच्छा, दो चीजें और सीखो यहाँ से। एक वर्ड होता है बच्चा पार्टी चाइल्ड। चाइल्ड अपने आप में वर्ड है सिंगुलर, इसका प्लूरल बनाया हमने चिल्ड्रन। तो कई बार पेपर क्या करेगा आपका, चिल्ड्रन में एस लगा के देगा। चिल्ड्रन में एस नहीं लग सकता सरकार, क्योंकि चिल्ड्रन पहले से प्लूरल वर्ड है। चिल्ड्रन के साथ अगर मुझे वर्ब लिखनी पड़ेगी तो कैसी वर्ब लिखूंगा मैं, प्लूरल, क्योंकि ये वर्ड कैसा है, प्लूरल। कॉम्प्लाई के साथ हम विद का यूज करते हैं, क्यों करते हैं, क्यों आता है ये विद, ये प्रेपोजिशन समझेंगे, ज़्यादा इधर उधर नहीं फैलते हैं। आगे चलते हैं। यहाँ लिखा है दियर विशेष। अब दियर विशेष जो लिखा है ये एक्सपेक्ट करते हैं children to comply with their wishes, अपनी विशेष के लिए, तो ये पेरेंट्स के लिए लिखा होगा तो दियर लिखा जाएगा यहाँ। कल को पेपर यहाँ हिज लिख के दे सकता है, एरर बन जाएगा, इट्स लिख के दे सकता है, ये सब गलत हो जाएंगे। आगे चल के हम डिटेल में समझेंगे। फिलहाल जो चिल्ड्रन और पेरेंट्स और एक्सपेक्ट्स वाला पॉइंट था ये क्लियर हुआ या नहीं हुआ, ये क्लियर करो। अगले क्वेश्चन में आते हैं। आगे लिखा डेस्पाइट। डेस्पाइट का मतलब होता है इसके बावजूद भी, इसके बाद भी, कॉन्ट्राडिक्शन में काम करता है, प्रेपोजिशन का हिस्सा है, बाद में समझेंगे। कई बार आपका पेपर इसके साथ ऑफ लिख के देता है, यहाँ ऑफ नहीं आता क्योंकि इसके मतलब में पहले से ऑफ होता है। अच्छा आगे चलते हैं। Being a small girl she accept, accept अभी अभी समझाया मैंने आपको, ये प्रेपोजिशन है, तो ये लिखा हमारे सामने प्रेपोजिशन। हर ब्रदर्स, ये ब्रदर्स हो गया नाउन, प्रेपोजिशन के आगे नाउन। हमने क्या समझा, जब कभी हम प्रेपोजिशन को देखते हैं इसके आगे नाउन लिखा होता है, इतने पार्ट को यहाँ ऐसे बॉक्स में बंद करो और समझ जाओ ये सब्जेक्ट ऑब्जेक्ट नहीं है। अगर ये सब्जेक्ट ऑब्जेक्ट नहीं है, अच्छा क्यों नहीं है, क्योंकि ये एडजेक्टिव और एडवर्ब तैयार कर लेता है, इसके और पन्ने खुलेंगे। अभी तो लेवल बहुत ऊपर जाएगा भाई साहब, अभी तो शुरुआत है, पिक्चर शुरू हुई है मेरे दोस्त। तो देखो एक्सेप्ट और ये आगे लिखा हुआ नाउन सब्जेक्ट नहीं बनेगा। अगर ये सब्जेक्ट नहीं है, सब्जेक्ट कौन बचा, शी। कैसा सब्जेक्ट है, सिंगुलर। तो वर्ब कैसी चाहिए, सिंगुलर। फाइट को हटा के क्या लिखना पड़ेगा, फाइट्स लिखना पड़ेगा। तो बोलो क्वेश्चन कर पा रहे हो कि नहीं कर पा रहे हो? दोनों क्वेश्चन का एक एक पॉइंट क्लियर हुआ है। सुनो अभी बाकी बहुत सारी चीजें हैं, मैं आपको और चीजें समझा सकता था इसके अंदर, लेकिन अभी हम शुरू कर रहे हैं तो हमने चैप्टर पढ़े नहीं है। तो जब मैं प्रैक्टिस करवाऊंगा तो एक एक वर्ड का ऑपरेशन करके बाहर निकाल के रख दूंगा आपके लिए। बस आप तो साथ दो, बाकी का काम मेरा है ना। दो क्वेश्चन और लिखे हैं, आओ दोनों को ठीक करने की कोशिश करो, लेकिन शिद्दत होनी चाहिए भाई। ऐसे नहीं फोन लेके बैठे हो, बस पेन पेपर लेके फोन सामने रख दो और एक क्वेश्चन को ऐसे पढ़ो जैसे ऑफलाइन क्लास में पढ़ रहे हैं। सिलेक्शन का वादा मेरा है आपसे, फिर करो दोनों सेंटेंस को।
जी सरकार, दोनों सेंटेंस हो गए होंगे सॉल्व, आओ समझने की कोशिश करते हैं। Each of the students, of लिखा प्रेपोजिशन, आगे लिखा नाउन, इतना पार्ट सब्जेक्ट नहीं होगा। अगर इतना पार्ट सब्जेक्ट नहीं है, सब्जेक्ट कौन बचा? ईच। ईच, एवरी, ये सारे वर्ड कैसे होते हैं? सिंगुलर। अब हमारा सब्जेक्ट ईच है और ये सिंगुलर है, तो इसके लिए वर्ब कैसी चाहिए? सिंगुलर। कंप्लीट को हटाकर क्या लिखना पड़ेगा? कंप्लीट्स लिखना पड़ेगा। अच्छा एक बात समझो, यहां से सिर्फ प्रेजेंट इंडेफिनिट नहीं सॉल्व कर पा रहे अब आप। जब मैं यहां हैज और हैव लिख दूंगा ना, तो यहां से आपको ये भी क्लियर हो गया, अब हैज आना चाहिए, हैव आना चाहिए, इज आना चाहिए, आर आना चाहिए, वोज आना चाहिए, वर आना चाहिए, ये भी क्लियर हो गया आपको। तो इन क्वेश्चन में फंसना नहीं है भाई, एक एक चीज को बारीकी से जितना मैं करवाऊंगा उतना आप करते जाना, एक एक चीज के पन्ने खोल दूंगा मैं। आगे चलें अगले सेंटेंस में। अच्छा एक और बात समझो, जब ये सिंगुलर था तो हमें यहां भी सिंगुलर प्रोनाउन यूज करना। मैंने आपको क्या समझाया, एस के सामने एस लिखते जाओ आप। अगर नाउन तो सिंगुलर, वर्ब तो सिंगुलर, प्रोनाउन तो सिंगुलर, जो कुछ भी लिखोगे वो सिंगुलर होगा। कल को पेपर यहां दियर लिख के दे सकता है आपका। दियर कहां से आया? दे से। दूंगा ये आपको प्रोनाउन टेबल भी कैसे काम करती है। तो दे से आया, दे कैसा वर्ड है? प्लूरल। और अगर ये प्लूरल वर्ड है तो यहाँ नहीं होना चाहिए क्योंकि हमारा वर्ड कैसा है? सिंगुलर। तो इसके सामने हिज आया। अब आप कहोगे सर यहाँ हर क्यों नहीं आया, हिज ही क्यों आया? तो इसके पन्ने भी खोलूंगा मैं। ये जो रूल बताया जाता है कि प्रेफरेंस हम हिज को देते हैं, मेल कैटेगरी को देते हैं, प्रीफरेंस नहीं देते भाई, मजबूरी में लगाते हैं, बताऊंगा कैसे। अभी फिलहाल ये समझो हिज आएगा यहाँ। आगे देखो, माय फ्रेंड्स हु, मैंने आपको क्या समझाया, जब कभी किसी सेंटेंस में हु या विच लिखा होता है तो ये अपने से जस्ट पहले लिखे हुए वर्ड के लिए काम करता है, कुछ इस तरीके से। मैंने यहाँ हु लिखा, यहाँ लिखा मैंने ए, यहाँ लिखा मैंने बी। तो हु से पहले ये नाउन लिखा होगा और ये वर्ब लिखा होगा। तो हु किसके लिए काम करेगा? ए के लिए। ये वर्ब किसके लिए काम करेगा? इस ए के लिए। इस तरीके का स्ट्रक्चर मैंने आपको समझाया। तो हु किसके लिए काम कर रहा है? फ्रेंड्स के लिए। तो आगे वाला वर्ब भी किसके लिए काम करेगा? फ्रेंड्स के लिए। कैसा वर्ड है फ्रेंड्स? प्लूरल। तो आगे आने वाला वर्ब भी कैसा होगा? प्लूरल। अपनी जगह ठीक लिखा, prepare for SSC examination come. अब देखो बच्चा पार्टी, ये जो कम लिखा है ना, इसके पीछे की वजह समझने की कोशिश करना, ये बहुत ही इंपॉर्टेंट पॉइंट है भाई, बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट पॉइंट है सरकार। आओ समझाता हूं। अब आंखें खोल लेना, अटेंशन चाहिए आपका स्क्रीन पर, बोर्ड पे आपका ध्यान होना चाहिए। स्क्रीन तो है ही नहीं आपके सामने, तो बोर्ड है सरकार। आपसे मैंने पैसा लिया है कोई दस हजार रुपया, मानो या नहीं मानो, ये मान के पढ़ोगे मजा आ जाएगा। आओ समझाता हूं, बहुत ध्यान से समझना, थोड़ा सा मुश्किल पड़ सकता है लेकिन समझना। एक मैंने यहां नाउन लिखा, अब इस नाउन की जगह प्रोनाउन भी हो सकता है।
ठीक है। अब जब मैंने इस नाउन प्रोनाउन को लिखा तो यही मेरा सब्जेक्ट ऑब्जेक्ट कुछ बनने वाला होगा मेरे सेंटेंस के लिए। अब मैं इस नाउन प्रोनाउन के लिए कोई इंफॉर्मेशन लिखना चाहता हूं। जब मैं यहां इंफॉर्मेशन लिखूंगा तो इंफॉर्मेशन मैं लिखूंगा हु से या विच से, दैट भी आ सकता है, वो आगे की बात है। अब मैंने यहां हु और विच लगा के एक लाइन लिख दी पूरी यहां, उसके बाद मैंने यहां एक वर्ब लिख दिया। अब ये बता दो मुझे, ये जो वर्ब आया है ना बच्चों, ये वर्ब का सब्जेक्ट होगा कोई या नहीं होगा? ऑब्वियस सी बात है होगा, क्योंकि सेंटेंस अगर बनाना है तो इसका हमें सब्जेक्ट ऑब्जेक्ट कुछ तो चाहिए होगा। तो इसका जो सब्जेक्ट ऑब्जेक्ट होगा वो कौन होगा? ये नाउन प्रोनाउन। तो फिर ये जो, ये जो बीच में बचा है, ये, ये जो बीच में हमने ऐड किया है, इसे क्या कहेंगे हम? इसे हम क्या कहेंगे? अब मैं इस स्ट्रक्चर को एक एग्जाम्पल में सेट करता हूं और उस एग्जाम्पल में प्रैक्टिकली समझो आप। मैं एक सेंटेंस लिखता हूं, मैंने यहां सेंटेंस लिखा Radhika who is my student has cleared the exam. ये सेंटेंस लिखा आपके सामने। अब मैच करते हैं सेंटेंस और अपने कॉन्सेप्ट को। यहां अपन ने हु लिखा पहले तो, उसके बाद हमने यहां एक वर्ब लिख के रखा है। देखो ये हेल्पिंग वर्ब हुआ, ये हमारा मेन एक्शन हुआ, मेन वर्ब, ये वर्ब लिखा। तो ये जो स्ट्रक्चर है, ये वाला स्ट्रक्चर, ये स्ट्रक्चर हमने ऐड किया है अपने सब्जेक्ट राधिका और हैज क्लियर्ड वर्ब के बीच में। किया कि नहीं किया? अब ये बताओ, ये जो हु इज माय स्टूडेंट लिखा है, ये लिखा किसके लिए है? इधर लिखे हुए वर्ड के लिए, और इधर लिखा हुआ वर्ड क्या होगा? नाउन होगा या फिर प्रोनाउन होगा। मैच कर पा रहे हो इस कॉन्सेप्ट को आप आपस में? अब नाउन प्रोनाउन के बारे में जो कुछ लिखा जाता है उसे तो हम एडजेक्टिव कहते हैं। जो नाउन प्रोनाउन के बारे में लिखा जाता है उसे तो हम एडजेक्टिव कहते हैं। अगर ये एडजेक्टिव है तो फिर एडजेक्टिव का हमारे सब्जेक्ट से या ऑब्जेक्ट से कोई लेना देना नहीं होता, क्योंकि सब्जेक्ट ऑब्जेक्ट तो नाउन प्रोनाउन बनता है। अगर आपको सब्जेक्ट चाहिए या फिर आपको ऑब्जेक्ट चाहिए तो सब्जेक्ट ऑब्जेक्ट नाउन या प्रोनाउन ही बना सकते हैं पूरी इंग्लिश में, और कोई नहीं बना सकता। इवन जब हम वर्ब को नाउन बनाते हैं तो पहले वर्ब को जीरन बनाना पड़ता है आईएनजी लगा के, तब नाउन बनता है, तब जाके वो सब्जेक्ट बनता है। इसका मतलब ये हुआ नाउन प्रोनाउन ही ऐसे हैं जो हमें सब्जेक्ट या ऑब्जेक्ट दे सकते हैं। डन। तो ये तो एडजेक्टिव हो गया। तो इस एडजेक्टिव का, इसे हम एडजेक्टिव क्लोज कहते हैं। अभी क्लोज क्या होता है इसके पन्ने भी आगे चल के खोलेंगे, अभी मैं आपको कंफ्यूज नहीं करना चाहता, छोड़ दो क्लोज कहते नहीं। अभी तो आप ये समझो, अगर ये नाउन प्रोनाउन के बारे में लाइन पूरी इंफॉर्मेशन देती है तो एडजेक्टिव का काम करती है, इसका हमारे वर्ब से कोई लेना देना नहीं होगा। तो ये जो हु के साथ शुरू होगा इसका हमारे इस वर्ब से कोई लेना देना नहीं होता, इस बात का आपको ख्याल रखना है। और इस पूरे पार्ट को हम कहते हैं एडजेक्टिव क्लोज या एडजेक्टिव फ्रेज।
फ्रेज क्या होता है, क्लोज क्या होता है, ये वर्ड्स के ग्रुप को कहते हैं। आगे चल के इसके पन्ने खोलेंगे, टेंशन लेने की जरूरत नहीं है। अभी मैंने जो समझाने की कोशिश की है वो ये है कि इतने पार्ट का हमारे उस वर्ब से कोई लेना देना नहीं होता, ये समझ में आना चाहिए। अब अब मैं आपको क्वेश्चन पे लिए चलता हूँ, ये था क्या, इस क्वेश्चन में आ जाते हैं। इस क्वेश्चन में यहाँ लिख के रखा है अपन ने, my friends who prepare for SSC examination come. अब देखो कम क्या है, वर्ब है। अब अगर ये वर्ब आई है इसका मतलब ये हुआ ना कि हु से लेकर और एग्जामिनेशन तक ये एक बीच में एड ऑन था जिस, जिसे लिखा गया फ्रेंड्स के लिए, और फ्रेंड्स क्या है, नाउन है। अगर ये नाउन है तो फिर ये जो पूरी लाइन लिखी है आपके सामने, ये इतनी लाइन, ये जो लाइन है इसे हम कहेंगे एडजेक्टिव, क्योंकि ये नाउन के लिए लिखी है, ये एडजेक्टिव क्लोज कहलाता है। इसका हमारे वर्ब से कोई लेना देना नहीं है, मतलब कम का हु से लेके एग्जामिनेशन तक कोई लेना देना नहीं होगा, ये मैं आपको समझाना चाहता हूं। तो अगर हु से लेके एग्जामिनेशन तक का कम से कोई लेना देना नहीं है, ये पहचान कैसे पाए? वर्ब मिलने से। अगर वर्ब नहीं होती तो कोई बात नहीं, हम चलते जाते, गलत होता सही होता हमें क्या फर्क पड़ता है। फिलहाल हम तो ये समझने की कोशिश कर रहे हैं इस कम का हु से लेके एग्जामिनेशन तक कोई लेना देना नहीं है, तो फिर इस कम का सब्जेक्ट कौन है? माय फ्रेंड्स। इसीलिए ये माय फ्रेंड्स इसका सब्जेक्ट बना और ये वर्ब बना, तो कम अपनी जगह ठीक लिखा। कल को आपका पेपर यहाँ कम्स लिख के दे सकता है, या फिर बच्चे कम को देख के कम्स कर सकते हैं, क्योंकि उन्हें यहाँ एग्जामिनेशन दिखाई दे रहा है। वो सोचते हैं एग्जामिनेशन के लिए तो एग्जामिनेशन तो सिंगुलर वर्ड है, कम नहीं कम्स आना चाहिए। आपको ये गलती नहीं करनी है। हमारा सब्जेक्ट फ्रेंड्स है, प्लूरल है, तो हमें वर्ब प्लूरल चाहिए, हमें यहाँ कम्स नहीं चाहिए, हमें यहाँ कम चाहिए। Come to meet me every Sunday. बोलो पल्ले पड़ा या सुनो। अगर कोई भी डाउट रह जाए बताना, बाकी के क्वेश्चन मैं अभी इस पे करवाऊंगा तो अपने आप आपको समझ में आ जाएगा। आओ इस पे दो चार क्वेश्चन लिख देता हूं मैं ताकि आप क्लियर कर सको, आप नोट कर लो इसी के जस्ट नीचे। भाई एक मिनट, इस सेंटेंस को जनरल स्टेटमेंट में डालना था, इस सेंटेंस को ठीक करके दिखाओ।
चलो भाई तीन सेंटेंस लिखे, तीनों को ठीक कर दो फटाफट। तीन सेंटेंस लिखे आपके सामने, तीनों को ठीक कर दो बच्चा पार्टी। डन भाई डन, कोई दिक्कत तो नहीं है भाई? देखो शी लिखा है हमारे पास, ये हमारा सब्जेक्ट हो गया। हु लिखा था, हु के बाद आगे मीट्स लिखा। हु किसके लिए काम करके गया? शी के लिए। तो आगे वाला वर्ब भी किसके लिए काम करके जाएगा? शी के लिए। मीट्स आना था, सिंगुलर सब्जेक्ट है, सिंगुलर वर्ब सही लिखी। ऑल चिल्ड्रन आगे आया कम, कम क्या है? वर्ब। अब देखो जब ये वर्ब आया और ये हु के वाला पार्ट था, इसका मतलब ये हुआ हु से लेकर और इस वर्ब तक का ये एक एड ऑन आया है बीच में जो शी के लिए काम कर रहा है, इसे हम एडजेक्टिव कहते हैं। इसका इस वर्ब से कोई लेना देना नहीं है। तो इस वर्ब का सब्जेक्ट कौन बचा? शी। कैसा सब्जेक्ट है? सिंगुलर। वर्ब भी कैसा चाहिए? सिंगुलर। कम की जगह यहाँ कम्स आएगा। ये English इस तरीके से काम करती है। बच्चा क्या करेगा, पेपर क्या करता है, ऐसे क्वेश्चन देता है जानबूझ के। बच्चा क्या करेगा, चिल्ड्रन के साथ कम आता है, सही तो लिखा है, बात तो उसकी भी सही है, चिल्ड्रन के साथ कम ही आता है, लेकिन चिल्ड्रन के साथ आया हो तब ना, आया तो सी के साथ है। बात समझ रहे हो भाई, आपकी गलती नहीं होगी ऐसे ही, ये तो वादा है मेरा आपसे। आगे देखो, अगेन फिर से मैंने वो सेंटेंस लिखा, दे लिखा, हु प्रिपेयर, दे किसके लिए, हु किसके लिए आया, दे के लिए। आगे प्रिपेयर भी किसके लिए काम करेगा, दे के लिए। For SSC examination try, try verb मिला। अब देखो ये जब वर्ब मिला तो अगेन ये आपके सामने एक एड ऑन हो गया, ये एडजेक्टिव कहलाएगा। इसका ट्राई से कोई लेना देना नहीं है। अगर इसका ट्राई से कोई लेना देना नहीं है तो फिर ट्राई से लेना देना किसका है, दे का। दे कैसा वर्ड है, प्लूरल, तो वर्ब भी कैसा चाहिए, प्लूरल। तो ट्राई अपनी जगह ठीक लिखा, नो एरर।
अगेन वो एग्जामिनेशन के साथ फंसा लेगा, अपन नहीं फंसेंगे। आगे देखो लिखा ही हु वॉन्ट, हु किसके लिए काम कर रहा है? ही के लिए। तो आगे वाला वर्ब भी किसके लिए काम करेगा? ही के लिए। ही कैसा वर्ड है? सिंगुलर। तो पहले तो यहाँ वॉन्ट को हटा के क्या लिखना पड़ेगा? वॉन्ट्स लिखना पड़ेगा। एरर कहीं से भी आ सकता है, हर चीज को सीखो, डूब जाओ क्वेश्चन में, क्वेश्चन के अंदर डूब जाओ, इन्वॉल्व हो जाओ। ये लिखा है इसके अंदर और क्या आ सकता है, पेपर और क्या पूछ सकता है, इसी को तो तैयारी करना कहते हैं। अगर मैंने एक क्वेश्चन पढ़ा, पढ़ के आंसर इसका ये है, आंसर देख लिया मैंने, इसे तो पढ़ना कहते हैं। पढ़ाई करने से सिलेक्शन थोड़ी होता है, सिलेक्शन होता है तैयारी करने से। बोलते ना हम तैयारी कर रहे हैं, तैयारी कहाँ कर रहे हो आप? आप तो पढ़ रहे हो। तैयारी उसे कहते हैं हर चीज के अंदर घुस जाओ। आगे लिखा to clear the exam study, देखो फिर से वर्ब आया, वर्ब आया तो अगेन ये एड ऑन हो गया, एक एड ऑन हो गया यहां से लेके और स्टडी तक एड ऑन हो गया, तो इसका अपने वर्ब से कोई लेना देना नहीं होगा। तो वर्ब हमारा किसके अकॉर्डिंग आएगा? ही के अकॉर्डिंग, ही सिंगुलर है। स्टडी को हटा के क्या लिखना पड़ेगा यहाँ? इसकी जगह लिखना पड़ेगा स्टडीज, स्टडीज लिखना पड़ेगा यहाँ। अगर आपको ये नहीं दिख रहा है तो इसका कलर चेंज किया जाए, ये स्टडीज लिख रहा है भाई, बाकी मैं बोल तो रही हूँ, स्टडीज लिख रहा है। बोलो पल्ले पड़ा? तो ऐसा क्वेश्चन अब तो शायद नहीं गलत होगा। तो थोड़ा सा आगे चलते सरकार, आपके सामने और कुछ सेंटेंसेस लिखे दो, फिर से लिखो, दिखाओ शिद्दत, दिखाओ हिम्मत और जुनून अपना, वो इंस्पेक्टर और लेफ्टिनेंट और जो भी बनना चाहते हो उस बनने का जुनून दिखाओ इधर। दोनों सेंटेंस ठीक करो। डन भाई। देखो पहला क्वेश्चन देखो, यहाँ लिखा हमने ही, मैंने आपको समझाया एज वेल एज ऐसे काम करता है जैसे विद काम करता है, जैसे अलोंग विद काम करता है, जैसे टुगेदर विद काम करता है, और ये सब प्रेपोजिशन है, हाँ या ना। ऐसे बट काम करता है, ऐसे एक्सेप्ट काम करता है, ये सब प्रेपोजिशन है। और प्रेपोजिशन के आगे जब हम कभी कोई नाउन लिखते हैं वो सब्जेक्ट नहीं बनता, तो एज वेल एज के आगे जो कुछ भी लिखा जाएगा वो सब्जेक्ट नहीं बनेगा। इतना पार्ट सब्जेक्ट नहीं है, और अगर इतना पार्ट सब्जेक्ट नहीं है तो सब्जेक्ट कौन बचा? ही। कैसा सब्जेक्ट है? सिंगुलर। वर्ब कैसी चाहिए? सिंगुलर। वॉक को हटा के क्या लिखना पड़ेगा? वॉक्स लिखना पड़ेगा।
बोलो पल्ले पड़ा या सुनो, कोई तकलीफ है तो बताओ। अब जैसे यहाँ सो लिखा है, सो के साथ कब दैट आना है, कब एज आना है, ये सब पढ़ेंगे अपने कोर्स में, सब कुछ आएगा। डन भाई। अगले सेंटेंस में आ जाओ। द चिल्ड्रन, चिल्ड्रन कैसा वर्ड है? प्लूरल। इसमें एस लगेगा क्या? अभी सीख के आए अपन, नहीं लगेगा। ये क्या लिखा? हु। हु किसके लिए काम करेगा? इस चिल्ड्रन के लिए, अपने से जस्ट पहले लिखे हुए वर्ड के लिए काम करता है। तो आगे वाला वर्ब भी किसके लिए काम करेगा? चिल्ड्रन के लिए। तो ये जो सिंग्स लिखा है, यहां से इस सिंग्स को हटा के लिखना पड़ेगा अपन को सिंग, क्योंकि प्लूरल वर्ब चाहिए। कोई दिक्कत? इन द क्वायर, एक वर्ड लिखा है क्वायर, इसे चोयर चोर मत पढ़ देना, एक क्वायर लिखा है। क्वायर मतलब होता है सिंगर्स का ग्रुप। सिंगर्स के ग्रुप को क्या कहते हैं? क्वायर। वन वर्ड का क्वेश्चन है, ध्यान रखना। अच्छा, म्यूजिशियन के ग्रुप को क्या कहते हैं? बैंड। बैंड म्यूजिशियन का ग्रुप है और क्वायर सिंगर्स का ग्रुप है, इसे ध्यान रखना भाई। आर आएगा यहाँ, सही लिखा, क्यों? क्योंकि आर किसके लिए लिखा? वर्ब मिला, देखो अभी एड ऑन हो गया यहाँ से यहाँ तक, चिल्ड्रन के लिए आ रहा है। कल को यहाँ पेपर इज लिख के दे सकता है, क्वायर के साथ क्वायर देखेगा बच्चों, क्वायर लिखा है यहाँ इज लिख देगा, इसको सही मान लेगा। तो क्वेश्चन को गहराई से पढ़ने का फायदा क्या होता है, समझ पा रहे हो भाई? आगे चलो, दो क्वेश्चन और लिखे आपके सामने, इन दोनों को ठीक करो, करो ठीक भाई। डन बच्चा पार्टी। देखो सेंटेंस में लिखा शी के साथ लाइक। अब जो लेजेंड है अल्ट्रा प्रो लेवल, वो यहाँ लाइक का लाइक्स कर देंगे बिना कुछ सोचे समझे, क्योंकि सी के साथ लाइक्स आता है। तो अपन तो सीधे साधे इंसान है, अपन है ही नहीं अल्ट्रा प्रो लेवल, तो अपन नहीं करेंगे ऐसा। अपन पहले सेंटेंस पढ़ेंगे, हर फ्रेंड्स प्ले। अब देखो प्ले भी वर्ब है, और सरकार अगर प्ले वर्ब है और लाइक भी वर्ब है तो दोनों के बीच में कोई कंजंक्शन होना चाहिए था, प्रेपोजिशन होना चाहिए था, वो है ही नहीं। इसका मतलब ये वर्ब नहीं है, इसका मतलब हुआ ये प्रेपोजिशन है। अगर ये प्रेपोजिशन है तो इसमें एस लगा नहीं सकते हम, अगर लगा दिया तो सजा होगी कई साल की।
आगे लिखा होगा प्रेपोजिशन के आगे नाउन, इतना पार्ट सब्जेक्ट नहीं बनेगा। अगर इतना पार्ट सब्जेक्ट नहीं बनेगा तो सब्जेक्ट बचा कौन? शी। कैसा सब्जेक्ट है? सिंगुलर। अगर ये सिंगुलर सब्जेक्ट है तो आने वाला वर्ब भी कैसा होगा? सिंगुलर। तो प्ले हटा के क्या लिखना पड़ेगा? प्लेज लिखना पड़ेगा। मैनी अदर स्पोर्ट्स बिसाइड्स। अच्छा, बिसाइड्स को समझ लेते हैं आप। एक वर्ड लिखा मैंने बिसाइड और एक वर्ड लिखा मैंने बिसाइड्स। बिसाइड का मतलब होता है साइड में और बिसाइड्स का मतलब होता है इसके अतिरिक्त। इसके अतिरिक्त मतलब इसे इंक्लूड करके, दोनों प्रेपोजिशन है। इसके अतिरिक्त कैसे लिखूं हिंदी में? ये लो, इसके अतिरिक्त, इंक्लूडिंग सेंस है। इंक्लूडिंग सेंस का मतलब हुआ इसके साथ साथ। पढ़ेंगे ये आगे आएगा भाई प्रेपोजिशन में, दोनों प्रेपोजिशन है, ध्यान रखना। तो अगर मैं यहाँ लाइक को हटा के बिसाइड्स लिख दूं तब भी कोई फर्क नहीं पड़ेगा क्योंकि ये फिर से सब्जेक्ट नहीं बनेगा। अगले सेंटेंस में आ जाओ। I as well as my friend. Again अभी अभी समझा हमने एज वेल एज के साथ जो कुछ भी आता है वो सब्जेक्ट नहीं बनता, तो यहाँ ये सब्जेक्ट नहीं बनेगा। और अगर ये सब्जेक्ट नहीं बनेगा तो सब्जेक्ट कौन बचा? आई। आई कैसा सब्जेक्ट है? प्लूरल। आई के साथ अपन हैव लिखते हैं, आई के साथ अपन डू लिखते हैं। क्यों? क्योंकि आई लड़का और लड़की दोनों यूज करते हैं। तो अब आप कहोगे तो फिर आई के साथ वोज क्यों यूज करते हैं? मैं समझाता हूँ। एक सेंटेंस लिखा मैंने, मैंने खाना खाया, मैंने खाना खाया। अब ये बता दो ये सेंटेंस किसने लिखा है, लड़के ने या लड़की ने? अब ये मत सोचना मुझ पे शक करने लग जाओ। मैं ये कहना चाहता हूँ कि ये सेंटेंस लड़का भी लिखेगा और लड़की भी, सेम सेंटेंस लिखेगा लड़का और लड़की। मैंने खाना खाया लड़का भी यही कहेगा और मैंने खाना खाया लड़की भी यही कहेगी। मैं ये कहना चाहता हूँ आपसे, बात समझ में आई है? सुनो तो अब ये बताओ यहाँ लड़का और लड़की का पता लग रहा है? नहीं, इसका मतलब दोनों इसी सेंटेंस को यूज करते हैं, इसलिए हम आई हैव ईटन फूड लिखते हैं, इसीलिए यहाँ आई को प्लूरल की कैटेगरी में रखा जाता है। अच्छा, अगर मैं बोलता हूँ मैं खाना खा रही थी या मैं खाना खा रहा था, तो यह पता लगता है लड़की कौन है लड़का कौन है, इसलिए वहाँ वोज लिखा गया, सिंगुलर की कैटेगरी में रखा गया। मैं इस काम को करता हूँ, मैंने ये काम किया, किया तो मैं तो कोई फर्क नहीं पड़ता क्योंकि वहाँ तो सेकंड फॉर्म है। मैं इस काम को करता हूँ और करती हूँ, यहाँ दोनों में अलग अलग होता है लेकिन फिर भी प्लूरल लगते हैं आई को। सोचो आप, तो आई ध्यान रखना है आपको, वोज वर्ग वाले केस में आपको आई के साथ वोज लगाना है जब अपन हेल्पिंग वर्ब का यूज कर रहे होंगे, अदरवाइज आपको यहाँ प्लूरल रखना है। अंग्रेजों की माया है और कुछ खास नहीं है। बात समझ में आ रही भाई? निकला हिंदी में सही है, इसीलिए ध्यान रखना आए अपन को प्लूरल मानना है। अब आए के साथ बता दो अपन क्या लगाएंगे, अंश और अन।
तो इसके पीछे ज़्यादा नहीं घुसना है कि आए ऐसा क्यों है, वैसा क्यों है, क्योंकि कोई क्वेश्चन नहीं पूछेगा। अपन को सिलेक्शन लेना है और सिलेक्शन नहीं हुआ तो ये पता करके भी कुछ नहीं होगा आए क्या है, और सिलेक्शन हो गया तो ना पता करके भी बहुत कुछ हो जाएगा। मेरी बात समझने की कोशिश करना। बोलो पल्ले पड़ा। तो ये सारे क्वेश्चन क्लियर हुए भाई। तो अपन ने जहां छोड़ी थी क्लास, अब वहां से शुरू करते हैं क्लास को। आ जाओ। आपको मैंने एक वर्ड सिखाया था यट, प्रेजेंट परफेक्ट अपन ने शुरू किया था। कुछ और चीज़ें हैं प्रेजेंट इंडेफिनिट की, अभी धीरे धीरे करके कनेक्ट करेंगे। प्रेजेंट परफेक्ट के कुछ सेंटेंस लिख देता हूँ मैं यट वाले, जिससे आप क्लियर कर सको, और कुछ सेंटेंसेस को भी आपको आइडेंटिफाई करना है आज। तो ये प्रेजेंट परफेक्ट वाला जो एरिया था ना भाई, ये वो चल रहा है। आप तो Tense के चैप्टर में लिखते जाना, कोई दिक्कत नहीं है अपन को, नोट्स बनाने में कोई दिक्कत नहीं आएगी। ये मत सोचना कि अपन ने प्रैक्टिस कर ली तो प्रैक्टिस कहाँ लिखे। आप प्रॉपर अपनी नोटबुक में लिखो, Tense Tense होता है, अलग अलग कुछ नहीं होता है, ठीक है। चार सेंटेंस लिखे आपके सामने, चारों सेंटेंस को आप इनमें Tense को आइडेंटिफाई करना है फर्स्ट और सेकंड में। तो आपको फर्स्ट और सेकंड सेंटेंस में आप Tense बताओ मुझे कौन कौन से Tense हैं, यहाँ लिखना आप नीचे Tense कौन कौन सा इनका दोनों का। ये क्यों बता रहा हूँ मैं आपको आगे चल के समझ में आएगा। Tense पता करने के बाद दोनों की हेल्पिंग वर्ब क्या क्या होती है वो लिखो यहाँ। पहले तो यहाँ Tense लिखो अपनी नोटबुक में, ऐसी जगह छोड़ के यहाँ Tense क्या है इसका, फिर आप यहाँ हेल्पिंग वर्ब लिखो इसकी, हेल्पिंग वर्ब क्या है इस Tense की, ठीक है। सेम ऐसे यहाँ इसका सेकंड वाले का भी Tense लिखो, साथ में आप यहाँ हेल्पिंग वर्ब लिखो। इस सेंटेंस को ठीक करो, ये सेंटेंस गलत है थर्ड वाला। ये जो सेंटेंस है इस सेंटेंस में यट को पहचानो, इस यट का मतलब क्या होता है ये पता करो, इस यट का क्या मीनिंग है, ये क्या है, कंजंक्शन है या एडवर्ब है। करो चारों सेंटेंस में पता।
डन बच्चा पार्टी हो गया? हाँ भाई, तो आओ देखते हैं। पहला सेंटेंस देखो, सेंटेंस में लिखा हैज। हैज वर्ब की कौन सी फॉर्म है? First form. ट्राइड कौन सी फॉर्म हो गई यहाँ? Third form. फर्स्ट फॉर्म ने क्या किया? प्रेजेंट बनाया। थर्ड फॉर्म ने क्या किया? परफेक्ट बनाया। ये बन गया प्रेजेंट परफेक्ट। प्रेजेंट परफेक्ट की हेल्पिंग वर्ब क्या क्या होती है? हैज एंड हैव। डन भाई, अगले सेंटेंस में आओ। सेंटेंस में लिखा हैज। हैज वर्ब की कौन सी फॉर्म है? First form. फर्स्ट फॉर्म से क्या बनता है? प्रेजेंट। अब देखो इस सेंटेंस में ढूंढना कहीं थर्ड फॉर्म लिखी है क्या? अगर थर्ड फॉर्म नहीं लिखी इसका मतलब ये हुआ ये परफेक्ट नहीं बना सकते अपन, क्योंकि परफेक्ट बनाने की हिम्मत है थर्ड फॉर्म में, वो है ही नहीं यहाँ, तो ये प्रेजेंट है और इसे प्रेजेंट इंडेफिनिट कहेंगे हम। और प्रेजेंट इंडेफिनिट की हेल्पिंग वर्ब क्या क्या होती है? डू एंड डज। तो देखो सरकार, पहले सेंटेंस में हैज लिखा, दूसरे में भी हैज लिखा, लेकिन दोनों की हेल्पिंग वर्ब अलग अलग है। यहाँ हेल्पिंग वर्ब हैज और हैव है, और हेल्पिंग वर्ब की जरूरत पड़ेगी आपको क्वेश्चन टैग में भी पड़ेगी और वर्ब को रिप्रेजेंट करने में भी पड़ेगी। और यहाँ इस वाले सेंटेंस की हेल्पिंग वर्ब डू और डज है, क्योंकि यहाँ टेंस प्रेजेंट इंडेफिनिट है, थर्ड फॉर्म नहीं है। बोलो दोनों बातें पल्ले पड़ी या सुनो? ये बहुत इंपॉर्टेंट पार्ट है बच्चों, बेसिक है चीजें लेकिन बहुत काम आएंगी आगे चल के। आगे देखो, सेंटेंस में लिखा डिड नॉट वर्क हार्ड और सेंटेंस में लिखा यट। यट के बारे में कुछ तो समझाया था, कुछ तो समझाया था पिछली क्लास में समझाया था, कोई ढाई सौ साल पहले की बात है, ये समझाया था। यट कहीं लिखा होगा, यट के आगे आपको चेक करना है जस्ट बाद नाउन प्रोनाउन लिखा है कि नहीं लिखा है। एक बार लिखा हो सकता है, एक बार नहीं लिखा हो सकता है। जब ये नाउन प्रोनाउन लिखा होगा, जब ये नाउन प्रोनाउन लिखा होगा तब ये फिर भी है, जब ये फिर भी है तब ये कंजंक्शन है। यही समझा था बच्चा पार्टी। ऐसी कंडीशन में अभी हमने टेंस को नहीं देखा, कौन सा टेंस क्या होगा पता नहीं, क्योंकि अभी पढ़ाई नहीं है। अगर ये नाउन प्रोनाउन नहीं लिखा यट के बाद, तो इस यट का मतलब है अभी तक, इसका मतलब है अभी तक। और अगर ये अभी तक है तो अभी तक होने पर सेंटेंस दो कंडीशन को फॉलो करता है। क्या क्या? पहली तो ये कंडीशन फॉलो करता है ये कि ये प्रेजेंट परफेक्ट होना चाहिए, दूसरी कंडीशन ये फॉलो करता है सेंटेंस हमारा नेगेटिव होना चाहिए। क्यों? क्योंकि अभी का मतलब क्या होता है? प्रेजेंट। और तक से क्या बताया था मैंने आपको? परफेक्ट बनता है, क्योंकि डेडलाइन क्रिएट कर देता है। डन भाई। तो सेंटेंस में आते हैं। सेंटेंस में यट लिखा, इस यट के बाद नाउन प्रोनाउन लिखा है क्या? नहीं लिखा। अगर नाउन प्रोनाउन नहीं लिखा तो यट का मतलब क्या हो गया? अभी तक। और अगर ये अभी तक है तो ये दो कंडीशन को फॉलो करेगा। पहली तो ये कि प्रेजेंट परफेक्ट होना चाहिए और दूसरी कंडीशन ये कि सेंटेंस नेगेटिव होना चाहिए। अब देखो नोट लिखा है तो नेगेटिव तो है, अगर नोट लिखा है तो नेगेटिव तो है। अब अपन को प्रेजेंट परफेक्ट बनाना है। प्रेजेंट परफेक्ट कैसे समझाया मैंने आपको? हैज हैव चाहिए पहले तो, तो शी के साथ हैज आएगा और इसके साथ वर्ब की थर्ड फॉर्म चाहिए तो वर्क को हटा के यहां लिखना पड़ेगा अपन को वर्कड। सही सेंटेंस होगा she has not worked hard yet, उसने अभी तक हार्ड वर्क नहीं किया है। एक एक चीज को जहन में उतारो। क्लियर है भाई? आगे सेंटेंस में लिखा यट, यट के जस्ट बाद क्या लिखा है? नाउन प्रोनाउन। अगर यह नाउन प्रोनाउन लिखा है इसका मतलब तो ये हो गया कि ये फिर भी है, और अगर ये फिर भी है तो ये कंजंक्शन है। अच्छा, जब ये अभी तक था तब ये क्या था? तब था ये एडवर्ब। जो CDS वाले बच्चे हैं ध्यान रखना इस बात का, पार्ट्स ऑफ स्पीच के लिए क्वेश्चन आते हैं भाई यहां से। जहां भी पार्ट्स ऑफ स्पीच, अगर आप राजस्थान एलडीसी की तैयारी कर रहे हो, राजस्थान एलडीसी की अगर आप तैयारी कर रहे हो तो ध्यान रखना पार्ट्स ऑफ स्पीच और Tense आइडेंटिफाई करवाता है आपसे, और 10 क्वेश्चन आते हैं, फ्री के नंबर है, आप सीख गए हो, Tense टेबल ढंग से पढ़ ली ना आपने, 10 क्वेश्चन यूं कर दोगे आप, कोई नहीं रोक सकता आपको। चलो भाई और सेंटेंस करते हैं ऐसे। सॉरी सॉरी सॉरी, ये क्या हुआ? स्क्रीन ठीक है हमारी? ओके।
ठीक करो इन तीनों, तीनों सेंटेंसेस को भाई, तीनों सेंटेंस को फटाफट ठीक कर दो, तीनों सेंटेंसेस को भाई ठीक कर दो फटाफट। डन। देखो बच्चा पार्टी, सेंटेंस में लिखा था she does not read a newspaper, ठीक लिखा अपनी जगह, लेकिन सेंटेंस के एंड में क्या लिखा है? यट। यट का मतलब क्या है यहाँ? अभी तक। कैसे पता लगा अभी तक है? क्योंकि इसके आगे नाउन प्रोनाउन नहीं लिखा। अब ये अभी तक है तो दो कंडीशन फॉलो करेगा, एक तो सेंटेंस हमारा प्रेजेंट परफेक्ट में बनना चाहिए और दूसरा हमारा सेंटेंस नेगेटिव होना चाहिए। नेगेटिव तो है लेकिन प्रेजेंट परफेक्ट कैसे बनता है? हैज हैव के साथ। शी के साथ क्या लगाओगे? हैज। हैज के साथ नॉट लिखा हुआ है। अब अपन को थर्ड फॉर्म चाहिए। रीड के तीनों फॉर्म एक जैसे होता है, रीड रेड रीड। बोलते रेड जरूर है लेकिन लिखा आर ई ए डी ही जाता है, इस बात का ख्याल रखा जाना चाहिए। आगे चलते हैं। They do not eat food yet. Again yet आया तो सेंटेंस हमारा प्रेजेंट इंडेफिनिट नहीं प्रेजेंट परफेक्ट बनेगा। दे के साथ क्या लगाओगे? हैव। नॉट ईट का थर्ड फॉर्म क्या होता है? ईटन। आगे लिखा मैनी अ। मैनी अ का स्ट्रक्चर कैसा है? सिंगुलर, तो कैंडिडेट्स नहीं होगा, कैंडिडेट होगा। दूसरा सेंटेंस में यट लिखा, यट लिखा था अपनी जगह ठीक था, ये क्या हुआ भाई? कंप्लीट द वर्क लिखना था, हैव नॉट कंप्लीट के साथ कंप्लीटेड आएगा। मैंने यहाँ लिखा नहीं था पूरा सेंटेंस, ये क्या हुआ? अब सेंटेंस में यट लिखा, प्रेजेंट परफेक्ट, प्रेजेंट परफेक्ट और नेगेटिव दोनों होने चाहिए, तो प्रेजेंट परफेक्ट भी है और नेगेटिव भी है, सही लिखा। अब पेपर क्या करता है ना, बच्चे के दिमाग के साथ खिलवाड़ करने की कोशिश करता है कि बच्चा यहाँ चेक करने आएगा, यट लिखा है प्रेजेंट परफेक्ट होगा, नेगेटिव होगा, सही लिखा है, लेकिन उसने क्या किया है, वहां उसने कैंडिडेट्स लिख दिया, और कैंडिडेट्स नहीं, यहाँ कैंडिडेट आना चाहिए था, और कैंडिडेट के लिए हैव नहीं हैज चाहिए था।
ये आपने बहुत अच्छे से पढ़ लिया अब तक। तो अब क्या होगा ना, अब आप बेसिक चीज़ों को जानते हो, ये जो पॉइंट होते हैं फंसाने वाले उन्हें जानते हो, तो अब फंसोगे नहीं आप, और जो फंसेगा नहीं पेपर में वो सिलेक्ट हो जाएगा। देखो इसके साथ ना अपन एक और पॉइंट समझते हैं, प्रेजेंट परफेक्ट का पॉइंट समझते हैं। जब हम कभी बाय लिखते हैं ना सेंटेंस में, बाय, बाय के साथ जब हम टाइम लिखते हैं, इसका मतलब होता है इस टाइम तक। इसका मतलब क्या होता है? इस टाइम तक। इस टाइम तक मैंने ये काम, इसे बाद में पढ़ते हैं भाई, इसे बाद में पढ़ते हैं, पहले आप एक और चीज़ कनेक्ट करते हैं यहाँ से। क्लास कितने टाइम की हुई है चेक करता हूँ, है टाइम हमारे पास। यहाँ हम इस चीज़ को इसमें मिक्स करते हैं। आप यहाँ हेडिंग लगाना पास्ट इंडेफिनिट, प्रेजेंट परफेक्ट खत्म नहीं हुआ भाई, हम वापस आएंगे इस पे बाद। अपन एग्जाम के हिसाब से चलना शुरू करते हैं, मेरे हिसाब से चल के देखो कितना मज़ा आएगा। आपसे क्वेश्चन ऐसे ठीक होंगे, आगे आगे भागेंगे क्वेश्चन। प्रेजेंट इंडेफिनिट पढ़ा, प्रेजेंट परफेक्ट का कुछ हिस्सा पढ़ा है, पास्ट इंडेफिनिट को समझते हैं। अब इन तीनों को मिक्स करके क्वेश्चन निकालेंगे इनके अंदर से, फिर देखना मज़ा कितना आता है। पास्ट इंडेफिनिट कैसे काम करता है? सब्जेक्ट लिखा हमने और सब्जेक्ट के साथ हमने वर्ब की सेकंड फॉर्म को लिख दिया। इस सेकंड फॉर्म को लिखने से बन गया पास्ट इंडेफिनिट। ये बड़ा इंपॉर्टेंट है भाई। ये इंपॉर्टेंट क्यों है, इसकी इंपॉर्टेंस क्या है, मेरे मुंह से सुनोगे तो मज़ा नहीं आएगा, कर करके देखोगे आगे जैसे जैसे यूज होगा तब मज़ा आएगा, तो सीखते जाना। सब्जेक्ट के साथ हमने वर्ब की सेकंड फॉर्म को लिखा, ये बन गया पास्ट इंडेफिनिट। अच्छा एक और बात सुनो, जैसे मैं डमी सेंटेंस लिखता हूँ, she played the piano, she played the piano. Sentence में हमने प्लेड लिखा है, प्लेड वर्ब की कौन सी फॉर्म है? सेकंड फॉर्म। सेकंड फॉर्म ने क्या बना दिया? Past indefinite. तो पास्ट इंडेफिनिट के लिए कुछ नहीं करना होता, सब्जेक्ट के साथ सेकंड फॉर्म लिखनी होती है, ऐसे बन जाता है पास्ट इंडेफिनिट। कोई तकलीफ तो नहीं? अच्छा अब मेरी बात ध्यान से सुनो, अगर मुझे इसका नेगेटिव बनाना है तो नेगेटिव बनाने के लिए मुझे क्या करना पड़ेगा? मुझे नोट का सहारा लेना पड़ेगा। नोट से पहले मुझे हेल्पिंग वर्ब चाहिए, तो हेल्पिंग वर्ब भी सेकंड फॉर्म में आएगी। तो पास्ट इंडेफिनिट की जब आप हेल्पिंग वर्ब लिखोगे ना, पास्ट इंडेफिनिट की जब आप हेल्पिंग वर्ब लिखोगे ना, ये पास्ट इंडेफिनिट की हेल्पिंग वर्ब हो गई। ये पास्ट इंडेफिनिट की हेल्पिंग वर्ब होती है डू का सेकंड फॉर्म डिड. तो पास्ट इंडेफिनिट Tense की हेल्पिंग वर्ब क्या होती है? Did. डन। अब मैंने यहाँ सेंटेंस लिखा, इस सेंटेंस का नेगेटिव फॉर्म बनाने की कोशिश की मैंने, she did not अब ये बताओ बच्चों, ये जो डिड आया है, ये डिड आया कहाँ से है? ये जो सेकंड फॉर्म है, ये सेकंड फॉर्म हमने निकाली कहाँ से? प्लेड के अंदर से। प्लेड कौन सी फॉर्म थी? सेकंड फॉर्म। सेकंड फॉर्म में से हम सेकंड फॉर्म बाहर ले गए तो यहाँ तो वर्ब भी बचेगा ना। तो यहाँ अपन को प्लेड लिखने की परमिशन नहीं होगी, क्योंकि ये जो ईडी था, ये ईडी चला गया है डिड के साथ, तो यहाँ सिर्फ प्ले बचेगा। बोलो पल्ले पड़ा या सुनो, ये पल्ले पड़ा हाँ या ना? डिड हमने जब बाहर निकाल दिया तो वहां तो सेकंड फॉर्म बची नहीं, क्योंकि सेकंड फॉर्म तो बाहर ले गए, बाहर ले गए तो अपन को यहाँ बेस फॉर्म मिला। बोलो पल्ले पड़ा। अब मेरी बात ध्यान से सुनो, इंपॉर्टेंट क्यों है ये? अगर किसी सेंटेंस में पास्ट का टाइम दिया हो, किसी सेंटेंस में पास्ट का टाइम दिया हो, पास्ट का टाइम मतलब जैसे सेंटेंस में यस्टरडे लिख दिया हमने, यस्टरडे की जगह हमने लास्ट नाइट लिख दी, लास्ट मंथ लिख दिया, कुछ भी लास्ट के साथ टाइम लिख दिया, लास्ट डे लिख दिया, लास्ट ईयर लिख दिया, टू डेज अगो लिख दिया, एट डेज अगो लिख दिया, सेवन डेज अगो लिख दिया, तो ये जो सब हम लिख रहे हैं कब का टाइम है? Past time. अगर आपके सेंटेंस में पास्ट का टाइम आएगा, आपको पास्ट इंडेफिनिट बनाना है। सीधी सी लाइन में बात यह है, किसी सेंटेंस में पास्ट का टाइम दिया गया होगा, आपको पास्ट इंडेफिनिट बनाना है। पास्ट टाइम का मतलब है पास्ट इंडेफिनिट, पास्ट इंडेफिनिट का मतलब है पास्ट टाइम। पास्ट टाइम मतलब पास्ट इंडेफिनिट बनाओ, पास्ट इंडेफिनिट बना हुआ है मतलब पास्ट टाइम समझ लो, बात ही खत्म है सारी। पास्ट टाइम सेंटेंस में दिया होगा तो अपन को पास्ट इंडेफिनिट बनाना पड़ेगा। यहां तक की बातें समझ में आई आपको? अगर आई तो मैंने ये क्यों मिक्स किया, अब यहां से क्लियर करते हैं। अरे यार ये बार बार क्यों हिल रहा भाई, आओ भाई, अब मैं यहां से मिक्स कर रहा हूं सेंटेंसेस की प्रैक्टिस को। मतलब अभी अपन ने, मैं आप यहां हेडिंग भी लगा सकते हो क्योंकि अभी हम थोड़ी देर काम करेंगे इस पे, present indefinite versus present perfect versus past indefinite. आप ऐसे लगा सकते हो हेडिंग, और यहाँ अपन मिक्स करेंगे अब क्वेश्चन को, क्योंकि पेपर यहीं से परेशान करता है। आओ परेशानी को रफू चक्कर कराता हूँ। सेंटेंस देखो आप।
चलो भाई, आपके सामने तीन सेंटेंस लिखे, तीनों को ठीक कर दो। अब यहाँ से और मज़ा आएगा, जितना मज़ा अभी तक आ रहा था ना आपको, इससे ज़्यादा मज़ा आएगा क्वेश्चन पढ़ने में अब आपको, क्योंकि तीनों के मिक्स कर देंगे हम सेंटेंस। आ जाओ बच्चा पार्टी, तीनों सेंटेंस ठीक कर दो भाई, तीनों सेंटेंस को मिक्स कर दो, तीनों सेंटेंस को सोल्व कर दो। मिक्स तो मैंने कर दिए। अच्छा, वीडियो को लाइक और शेयर कर दिया करो भाई। कुछ लोग यार, इतने सारे लोग देखते हो, वीडियो लाइक करने में कुछ जाता है आपका है? मतलब व्यूज इतने आ रहे हैं, उसके बाद लाइक्स आप, बहुत गलत बात है यार ये। मैं घास नहीं काट रहा हूँ भाई साहब, एक एक बात को बहुत बारीकी से समझा रहा हूँ। यूट्यूब पे पहला टीचर हूँ जो पूरी तरह से शिद्दत से पढ़ा रहा हूँ। लोग पढ़ाते नहीं शिद्दत से, थोड़ा सा पढ़ाते हैं, बाद में अनाउंस कर देते हैं आ जाओ मेरे ऐप पे और कोर्स खरीद लो। उसके बाद भी यार आपसे लाइक का बटन नहीं दब रहा है, बहुत गलत बात है यार ये तो। और शेयर नहीं कर रहे हो वीडियो को, कुछ ही बच्चे शेयर कर रहे हैं भाई, क्योंकि अगर आप सारे लोग शेयर करोगे ना वीडियो को तो देखो कितनी स्पीड के साथ अपन दुनिया में फैलते हैं। हम्म, आओ सेंटेंस ठीक करते हैं भाई। देखो सेंटेंस में लिखा सी हैज प्रिपेयर्ड, सही लिखा था, हैज अपनी जगह, थर्ड फॉर्म अपनी जगह, कोई दिक्कत तो नहीं थी। हैज के साथ प्रिपेयर्ड ही आना था, प्रिपेयर नहीं आ सकता, कल को पेपर हमारा प्रिपेयर लिख देगा, ये गलत है, हैज के साथ तो थर्ड फॉर्म चाहिए, कोई दिक्कत तो नहीं है। जब हम सेंटेंस में आगे गए तो सेंटेंस में आपको मिलेगा लास्ट ईयर लिखा हुआ। लास्ट ईयर का मतलब क्या हुआ, टाइम कब का है, पास्ट का। और टाइम अगर पास्ट का है तो पास्ट टाइम होने पर पास्ट इंडेफिनिट बनाना है, पास्ट टाइम होने पर पास्ट इंडेफिनिट बनाना है। वो कैसे बनता है, सब्जेक्ट के साथ वर्ब की सेकंड फॉर्म लिखने से, सब्जेक्ट के साथ वर्ब की सेकंड फॉर्म लिखने से। सब्जेक्ट ये रहा, सेकंड फॉर्म प्रिपेयर्ड होती है तो हैज हटेगा यहाँ से। कई बार आप बच्चा लगा के बैठ जाता है, यहाँ हैड आ जाएगा, नहीं आएगा। पास्ट परफेक्ट नहीं बनाना, पास्ट परफेक्ट तो मैंने अभी पढ़ाया ही नहीं है, अभी तो जितना पढ़ाया उसी पे अप्लाई करो आप। तो यहाँ मैंने पास्ट इंडेफिनिट बनाना पड़ेगा। मजबूरी किसने दी है, इस लास्ट ईयर ने, पास्ट टाइम ने। समझ आया? पास्ट टाइम होने पर पास्ट इंडेफिनिट बनाना है, सब्जेक्ट के साथ सेकंड फॉर्म लिखनी है। अगला सेंटेंस देखो, दे हैव कंप्लीटेड, हैव के साथ थर्ड फॉर्म आएगी, सही लिखा, कंप्लीटेड सही लिखा था, लेकिन सारा खेल किसने बिगाड़ दिया, यस्टरडे ने। कब का टाइम है, पास्ट का। पास्ट का टाइम होने से पास्ट इंडेफिनिट बनाना है। कैसे बनेगा? सेकंड फॉर्म चाहिए। इस हैव को, हैड को हटाना पड़ेगा यहाँ से। सही सेंटेंस होगा they completed the task yesterday. बहुत आसान है, समझ में आ गया होगा आपको। पास्ट टाइम होने पर पास्ट इंडेफिनिट बनाना। आगे लिखा है see as well as, as well as ये तो दिमाग में घुस गया होगा, छप गया होगा, as well as, as well as, और कोई भी प्रेपोजिशन ये सब्जेक्ट तैयार नहीं करेगा। ये तो आपकी अब नसों में दौड़ रहा होगा। दौड़ रहा है कि नहीं दौड़ रहा है बताओ, कमेंट बॉक्स में लिख के बताओ भाई, लगाओ कमेंट की लाइन आज। शी कैसा सब्जेक्ट है? सिंगुलर। वर्ब भी कैसा चाहिए? सिंगुलर। हैव आएगा या हैज आएगा? हैज आएगा। हैज के साथ नोट के साथ थर्ड फॉर्म लिखी है सही। यट भी लिखा है, यट से प्रेजेंट परफेक्ट और नेगेटिव बनता है, प्रेजेंट परफेक्ट भी है और नेगेटिव भी। मजा आया? मजा आया तो चलते हैं आगे।
चलो भाई, चार सेंटेंस लिखे आपके सामने, चारों को ठीक कर दो। चार सेंटेंस लिखे आपके सामने, चारों को ठीक कर दो बच्चा पार्टी। ये अप्रिशिएट दिख रहा है आपको? अप्रिशिएट है, देखो। अप्रिशिएट है ये, इधर, उधर exams लिखा है। मैं इधर हो जाऊँ, ये लो। हटा दूँ अपने आप को, कहो तो आप। कर दो भाई, चारों सेंटेंस को ठीक कर दो। चारों सेंटेंस को ठीक कर दो बच्चा पार्टी। डन भाई, डन। डन। आओ फिर सॉल्व करते हैं। All of them, all of them कैसा वर्ड है? प्लूरल। ट्राई आएगा अपनी जगह, ठीक लिखा। To work hard last month, last month ने सारा खेल खराब कर दिया क्योंकि ये पास्ट टाइम है। अगर ये पास्ट टाइम है तो पास्ट इंडेफिनिट बनाना ट्राई नहीं आएगा, अब ट्राइड आएगा। वर्ब की सेकंड फॉर्म चाहिए सरकार। मजा आ रहा है कि नहीं? आगे लिखा थ्री डेज अगो, तीन दिन पुरानी बात है। तीन दिन पुरानी बात तो पास्ट टाइम हो गई, और अगर ये पास्ट टाइम है तो सेकंड फॉर्म चाहिए, टोल्ड आएगा, हैज़ नहीं आएगा। बहुत आसान काम है। Chiyanshi has prepared for banking exams in 2023, कब का टाइम है? पास्ट का। पास्ट टाइम होने पर पास्ट इंडेफिनिट बनेगा, हैज़ को हटाओ, वर्ब की सेकंड फॉर्म को लगाओ। सी एंड नोट, अच्छा अच्छा अच्छा, एंड नोट याद आया आपको? एंड नोट से आगे वाला जो पार्ट है ये सब्जेक्ट नहीं बनेगा, सब्जेक्ट नहीं बनेगा तो कैसा सब्जेक्ट रह गया? सिंगुलर। वर्ब भी कैसी चाहिए? सिंगुलर। अप्रिशिएट को हटा दो, ये आपको दिख नहीं रहा होगा तो मैं नहीं दिखूंगा तो ये दिखेगा। तो यहाँ अपन को अप्रिशिएट को हटा के लिखना पड़ेगा अप्रिशिएट्स। बोलो भाई, पल्ले पड़ा या सुनो, कोई भी तकलीफ है तो बताओ, कोई भी तकलीफ है तो बताओ भाई, मजा आ रहा है आपको या नहीं आ रहा है? कोई दिक्कत? आज का रूट वर्ड याद कर लो फिर। एक रूट वर्ड है B A N, B E N या फिर बी ओ एन।
बनाइन एक वर्ड होता है, बनाइन, इसका मतलब होता है काइंड, दयालु। तो इसका जहां जहां ये वर्ड होगा इसका मतलब है गुड, अच्छा, काइंड, बेनेवोलेंट, बेनेफाइड, बहुत सारे वर्ड बनेंगे। वर्ड कौन कौन से बनेंगे समझाऊंगा अभी। एक रूट वर्ड है एम ए एल, इसका ऑपोजिट है, इसका मतलब है बैड। इससे एक वर्ड बनता है मेलाइन, मेल न्यूट्रिशन, मेलाफाइड, ये सारे वर्ड इससे बनते हैं। तो आज का रूट वर्ड याद रखना इस बात को भाई। एक और रूट वर्ड देखो, एक रूट वर्ड है ए एम। ए एम का मतलब होता है फ्रेंडली। एक और रूट वर्ड याद कर लेना, जी आर ई जी, ग्रेग, इसका मतलब भी होता है फ्रेंडली, इसका मतलब भी है फ्रेंडली, इसका मतलब भी है फ्रेंडली। इसके साथ फ्रेंडली के लिए आप एक वर्ड जानते हो आप, हॉस्पिटेबल। हॉस्पिटेबल इसका मतलब भी होता है फ्रेंडली, सुटेबल। इन पांचों को याद रखो भाई, इनसे बहुत सारे वर्ड्स बनवाऊंगा मैं आपको। तो अभी तक जितना मैंने पढ़ाया उतना आप सबको समझ में आया कि नहीं आया भाई? कोई भी दिक्कत है तो मुझे बताना कमेंट बॉक्स में, आपके सजेशन का स्वागत है। मैं अपना हंड्रेड परसेंट देने की कोशिश कर रहा हूँ, फिर भी अगर कोई दिक्कत है तो बताना, उस दिक्कत को दूर करेंगे। आपने इस पीपीटी की पीडीएफ मांगी, क्लास में लगातार आ रही है। प्रैक्टिस क्वेश्चन मांगे आपने, उसका पीडीएफ भी मिलेगा आपको। कुछ चीज़ें जैसे मैं क्लास में करवा रहा हूँ, अब जैसे ये सेंटेंस है, अब इन सेंटेंस को जब तक मैं क्लास में नहीं समझाऊंगा ना तो आप मास्टरी नहीं कर पाओगे। अभी और लेवल बढ़ेगा, धीरे धीरे लेवल बढ़ेगा। प्रीवियस ईयर के क्वेश्चन मेंस के निकालेंगे, धीरे धीरे आपको देंगे। तो बस आपने जिस तरीके से ये टेन के लिखवाया है यहाँ, इसे हंड्रेड के भी लिखवाना है आपको एक दिन। आप ही के है जिम्मेदारी, ये आप ही के जिम्मे है भाई ये सारी चीज़ें। तो आप इसे बढ़ाओ, मैं आपको अपना सारा कोर्स डिलीवर करता हूँ, एक एक चीज़ बारीकी से समझाता हूँ, शिद्दत के साथ पढ़ाई कराता हूँ आपकी मैं। आपने ये तो देख लिया होगा कि मैं टाइम पास करने नहीं आया हूँ आपके साथ, टाइम पास कर नहीं सकता, अपनी फितरत में नहीं है वो, ठीक है। तो आप मेरा साथ दो, मैं आपका साथ देता हूँ। ख्याल रखो अपना और अपनों का, देखते जाओ, पढ़ते जाओ, आगे बढ़ते जाओ, मैं आपके साथ हूँ। मिलता हूँ आपसे अगले वीडियो में। अच्छा, मैं तब तक दिख नहीं रहा था, ऐसी बात है, ठीक है, कोई बात नहीं, अगले वीडियो में दिखेंगे आप। Bye bye.